डियर स्टूडेंट्स, पहला जो लेक्चर था उसमें हमने पढ़ा division of a number by one digit number and two digit number. अब है हमारा तीसरा question, division of a number by a three digit number. हमें नंबर को डिवाइड करना है थ्री डिजिट नंबर से, और हम यहाँ पे देखेंगे जो एग्जाम्पल ली है, डिविडेंड है 4952 और जो डिविडेंड, अ, डिवाइज़र है वो है 232। डिवाइज़र जो है वो, वो है थ्री डिजिट नंबर। अब हमें थ्री डिजिट नंबर से डिवाइड करना है, तो हम देखेंगे जो हमारा डिविडेंड है यहाँ पे भी हम तीन डिजिट लेंगे, पहले के तीन डिजिट। अब हमें डिवाइड करना है 495 को 232 से। 232 टू आर 464। अगर हम 3 से करेंगे वो ज़्यादा आएगा, तो हम 2 से ही करेंगे। 232 इंटू टू आर 464, 464 हम 495 के नीचे लिखेंगे और 2 कोफिशिएंट में लिखेंगे। फिर जब हमने सब्ट्रैक्ट किया 495 माइनस 464, तो हमारा जो रिजल्ट आया 331, 31। और जो ऊपर है डिविडेंड में 2, वो हमें नीचे लिखना है, तो नीचे नंबर बनेगा 312। अब हमें 312 को डिवाइड करना है 232 से। 232 1 आर 232, क्योंकि अगर हम 2 से करेंगे वो ज़्यादा आएगा, वो 464 आएगा, तो हम इसीलिए 1 से ही करेंगे। 232 1 आर 232, 232 हम नीचे लिखेंगे और 1 हम कोफिशिएंट में लिखेंगे। फिर जब हमने सब्ट्रैक्ट किया 312 माइनस 232, रिमाइंडर हमारा आया 80 और कोफिशिएंट आया 21। हमारा लास्ट क्वेश्चन है सिंप्लीफिकेशन। सिंप्लीफिकेशन में हमें रूल यूज़ करते हैं डिमास, डी एम ए एस। इसका मतलब है D division, M multiplication, A addition and S subtraction. तो पहले हमें डिवाइड करना है, जहाँ पे हमें साइन होगी डिवाइड की, डिवाइड की ये साइन है, तो हमें पहले डिवाइड करना है 28 डिवाइडेड बाय 4। पहले हमें डिवीजन ख़त्म करना है। ये 26 जो ऊपर था वो हम ऐसे ही नीचे लिखेंगे, फिर माइनस ट्वेल्व है ये भी हम ऐसे ही लिखेंगे, फिर प्लस है प्लस सिंबल लिखेंगे। 28 डिवाइडेड बाय 4 हो गया 7, और यहाँ पे हम 7 लिखेंगे और मल्टीप्लाई करना है 5, ये हम ऐसे ही लिखेंगे। इसके बाद हमें ख़त्म करना है मल्टीप्लिकेशन। मल्टीप्लिकेशन के सिंबल है ये।
तो हमें इस साइन को ख़त्म करना है। Seven into five is equal to thirty five. इसके बाद है एडिशन। हमें अब एडिशन करना है तो हम ऐड कहाँ कहाँ करेंगे? जो हमें पॉजिटिव टर्म्स हैं ट्वेंटी सिक्स और थर्टी फाइव। हम ट्वेंटी सिक्स को प्लस करेंगे thirty five. Twenty six plus thirty five is equal to sixty one और माइनस करेंगे twelve. Sixty one minus twelve is equal to forty nine. ऐसे हम करते हैं सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चंस। हमें रूल यूज़ करना है डिमास, डी एम ए एस, पहले डिवीजन, फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर एडिशन और लास्ट में subtraction. Okay dear students, that's all for today. Thank you, take care.